सुसब कैसे हैं आप सभी मीदे आप सभी अच्छे हूँंगे और आपकी दिवाओं से मैं भी अच्छा हूं। थोड़ा सा डिले हो गया है आप actors solution देने में Ч्छ मेरी थी मैठ की सेकेंड सेमेंटर की आप लोगों की उसका मैं कर रहा था जिसके वज़est इससर सेभीर है cheers anch now to सिच्छा के मॉलिक अधिकार इंतरगत बालकों की आयू है कितना हो तो आप लोग यह स्विमा दोस्तों Chuck's चे से लेकर कि आप लोग का 14 sent s कि अगला केश्ञ ईना आप फूछा गई दोस्तों कि वूड़ का घोशडा पत्र की सवर्स आया था दोस्तों तो वूड़ का घोशडा पत्र आप लोग का अठारज सब क जवन श。」 इंद अज इस इस्वि कि मैं ये अफ कलों का कुंसों हो जाएगा का जो था आपनों का राइट अंसर हो जाएगा अगला क्रेशन है कि सिच्छकों हे तू राष्ट्री पुरस्कार का आरंब कब किया गया तो सिच्छकों हे तू राष्ट्री पुरस्कार का प्रारंब दोस्तों 1958 में किया गया तो आपनों का राइट अंसर इसका चला जाएगा पहले पर किस पे चला जा गया दोस्तों सन 1908 वी में किया गया ठीक है अगला है दोस्तों 10 प्लस 2 प्लस 3 सैचिक संरचना का सुझाओ किस आयोग ने दिया था ये दोस्तों अपनों का दिया था कोठारी आयोग किसने दोस्तों कोठारी कमिशन या कोठारी आयोग ने दिया था दोस्तों अगला है कि प्रोफेसल यस्पाल समीति का गठन भारत सरकार दोरा किया गया दोस्तों तो बहुती में गया था तो आप लोगों का राइट अंसर पहले पहो जाए गा 92 अगला दोस्तों क्या है आपका की बीट पी क्या है दोस्तों तो basic education पालसी बोल सकते हैं तो आप लोगों का क्या हो जाएगा बेसिक सिच्छा परी योजना दोस्तों चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों चैनल पर नए होईगा सब्सक्राइब जरूर करिएगा आप लोगों के लिए हम लोग मेहनत करते रहते हैं देखिए इसमें क्लियर आप लोगों का दिख नहीं रहा है प्रस्णा आपका पुछा गया है कस्तूर्बा गांधी विद्याल योजना का प्रारम कब किया गया था दोस्तों तो कस्तूर्बा गांधी दोस्तों तो इसका जो आप लोगों का राइट अंसर होगा दोस्तों इसमें है उच प्राथमिक बाली का सिच्छा से है क्या दोस्तों उच प्राथमिक बाली का सिच्छा से आप लोगों का संबन्द है दोस्तों अगला आप लोगों का है देखिए मैं दूसरा पेपर लेता हूँ दोस्तों एक और पेपर है फिर मैं आपको सालिशन देता हूँ चले दोस्तों अब आपनों को क्लीर दिख रहा होगा देखिए उसे दिखने जाद है अगला है आपका देखिए कि DPEP कारिकरम की सुरुवात कब हुई दोस्तों तो DPEP जो दोस्तों कारिकरम की सुरुवात 1994 में हुई थी इसका राइट आंसर आपनों का तीसरा पर हो जाएगा अगला है दोस्तों NCRT का मुख्याला है तो इसका जो मुख्याला है दोस्तों आपनों का राइट आंसर चला जाएगा तीसरे पर आप लोगों का निव डेल ही नई दिल्ली में है दोस्तों अगला है कि राष्ट्री सिख्षा आयोग के अध्यक्ष क्या दोस्तों कि राष्ट्री सिख्षा आयोग के अध्यक्ष कौन थे दोस्तों तो आपका डाक्टर दौलत सिंग को ठारी क्या दोस्तों डियस को ठारी थे अगला आपनों का question है दोस्तों कि basic सिच्छा अधिनियम का पारित हुआ दोस्तों सन 1992 में हुआ था दोस्तों कब हुआ था 1992 में हुआ था अगला question है बच्चों के लिए निहसूल के अनिमारी सिच्छा का प्रावधान समिधान की किस धारा में है तो धारा अपनों का 45 है दोस्तों कौनसा है धारा अपनों का 45 अगला दोस्तों इस्कूल चलो अभियान अंग है दोस्तों तो यह अपनों का सर्व सिक्षा अभियान का अंग है दोस्तों अगला है आपका दोस्तों कि भारती विश्व विद्याले आयोग का गठन भारती 20 विद्यालाय आयोग का गठन दोस्तों किया गया तो सन 1902 इस्वी में हुआ था अगला अपनों का है कि लाड मेकाले को भारत कब भेजा गया दोस्तों तो लाड जो मेकाले हैं भारत 1834 इस्वी में आये थे अब अगला अगल Omaha जो क्वेशन से दोस्तों अतゐल गुंझा प्रशन पुछा गया कि महीला समक्हा कारेकरम क्या है दोस्तों तो महीला और समक्हा कारेकरम दोस्तों ग्रामीड च्षेत्र होता है खासकर जो सामाजिक और आर्थिक रूप से पिछड़े सम्मूह की जो महिलाएं होती हैं उनकी सिक्षा तथा ससक्ति करड के लिए इसका सुरुआत हुआ था दोस्तों तो महिला समख्या कारेकरम क्या होगा दोस्तों कि ग्रामिड छेतर में खासकर सामाजिक और आर्थिक रूप से पिछड़ी सम्मूह की महिलाओं की सिक्षा और ससस्ति करड के लिए इसका सुरुआत किया गया दोस्तों अगला केशन आप लोंका पूछा गया कि आपरेशन ब्लैक बोर्ड की दो विसेस्ताएं बताईए दोस्तों ठीक है तो आपरेशन ब्लैक बोर्ड की दो विसेस्ताएं यह है दोस्तों कि विद्यालय और कच्छा कच्छ को क्या आकरसक बनाना दोस्तों जैसे अगर कोई भी सिच्छा हो वो क्या हो बाल केंद्रित हो बाल केंद्रित दोस्तों क्रिया कलाप जो हो आधारित सिच्छर अधिगम हो दोस्तों यह इसका है दोस्तों ठीक अगला आपका question अगले साल उसको दो में जाना चाहिए फिर भी वो दो में नहीं कोई भी बच्चा है एक वर्स से अधिक के कहरे होता है अगला कैसे है आप लो êtes का कि कोठारी आयो की नियुक्ति का मुख्य उद्धे से बताईए दोस्तों कोठारी आयो की मतलब की नियुक्ति का जो मुख्य उद्धे से दोस्तों कि सिक्षा प्रणाली की जो गुडवक्ता है क्या दोस्तों कि सिक्षा जो आप लोगों की प्रणाली है उसकी जो गुडव वक्ता है ठीक है उसको सुधार है तो भारत सरकार को क्या हो उचित सुधाव प्रदान करना था अगला है दोस्तों आपका कि वुड के घोषरा पत्र के दो दोस बताना था दोस्तों तो दोस्तों अब बोल सकते हैं देखें कि गोड का घोस्रा पत्र का जो दोस्त दोस्तों तो पहला जो आपका इसका जो दोस्तों दोस अगर हम बोलें तो इसमें ये था कि जो सिक्षा का छेत्र था दोस्तों क्या सिक्षा का जो छेत्र था वो सरकार और नौकर साही के अधिपते में चला गया था पहला दोस्ता दूसरा था दोस्तों उच एवं जो प्रात्मिक सिक् जब ही इसका दोस्तों दोस्तर आप क्या समझते हैं दूस्तों हरा की दोस्तों कि नियुन तम है अधिगम स्टर दोस्तों तो आप बोल सकते हैं देखिये कि यह एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें यह निर्धारित किया जाता है कि बच्चे को किसी निश्चित इस्थर पर कम से कम कितना सीखना है वो आप लोग का नियूंतम अधिगम इस्थर होता है दोस्तों कम से कम उसको कितना सीखना है दोस्तों यह कहा था नियुनतम अधिगम इस तर पर यह एक प्रकार के प्रक्रिया ऩह गर्न किया जाता corpo कि बच्चे को कि आ पर कम से कम कितना सीखना है मतलब कि कम कम से कम कितना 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 सीख रहा है यह चीज है ठीक है दोस्तों अगला है कि NCF 2005 के निर्माढ है तो गठित राष्टी संचालन समीती के अध्यक्ष कौन थे दोस्तों तो प्रोफेसर यसफाल थे कौन सा दोस्तों प्रोफेसर आप लोगों के यसफाल थे चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं अगला है कि स्कूल रेडिनेस कारिकरम क्या है तो दोस्तों स्कूल रेडिनेस कारिकरम आप लोगों का एक तरीके समझ लेज़े कि राष्ट्री सिख्छा नीटी के तहट दोस्तों प्राथमिक सिख्छा को मजबूत करने के लिए दोस्तों क्या कि school readiness कारिकरम क्या होता है दोस्तों कि प्राथमिक सिच्छा जो है उसको मजबूत करने के लिए अप्रेल से सितंबर तक इसकूल में दोस्तों यह school readiness कारिकरम चला जाता है कहां तक दोस्तों अप्रेल से लेकर के सितंबर तक यह कारिकरम चला जाता है प्रारंभिक सिच्छा को मजबूत करने के लिए दोस्तों अगला आपका है दोस्तों कि बनारश संस्क्रीट कालेज की स्थापना किसने की थी दोस्तों तो दोस्तों जोनाथन डंकन ने किया था दोस्तों किसने जोनाथन डंकन ने दोस्तों ठीक है है अगला दोस्तों है का इसत्री शिक्षा है तो दो सुझाव लिभिकly अगर आप देंगे तहावास में लीग सकते हैं कि कोई भ्यक्ती पूरुष पढ़ेगा तो खुद को शिक्षित करेगा लगीन अगर कोई महिला पढ़ेगी तो वो पूरे परिवार को सीश्चित करेगी परने वाहां सामें इसको लिख सकते हैं दोस्तों अगला है आपकात दोषिक्षिए पी मोष्ट कारेक्रम का ड् to do डोस्तों पीमौश्ट कारिक्रम क्या उदेश से दोस्तों आप इस्वें बोल सकते हैं दोस्तों कि जो राष्ट्री सिक्षादरीыт पहला आप बोल सकते हैं देखें मूल संस्तितियां हैं उसको उससे अगत कराना और दूसरा आप लेशन जो ब्लैक बोर्ड है उसका समचीत प्रयोग पर जोड़ देना दोस्तों अगला है दोस्तों आप लोगों का देखें विद्ध्यालेयों मुखी कारेकरम में किस आई वर के वर को परसीचित किया जाता है दोस्तों तो इसमें दोस्तों आप लोगों का 14 वर्स तक कब तक दोस्तों 6 से लेकर के आप लोगों का 14 वर्स तक की बच्चों को किया जाता है सिह से आपगा दिए चाओद वर्स्ताग टीकर राश्टि मेरी सिख्षा निती से क्या है जो तो राश्टि ज़ान निती से आप बल सकते हैं आप निती है जिसके द्वारवा दोस्तों भारत सरकार को बढ़ावा देने और भारत में चेटी था विया दोस्तों और सभारत बढ़ावा देना को दोस्तों उस सिच्छा को बढ़ाना है प्रारंभीक और प्रारंभीक और उच्छ सिच्छा दोनों को दोस्तों बढ़ावा देना इस तरीके से अगला दोस्तों जीला प्राथमिक सिच्छा कारेकरम की दो विश्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष् दोस्तों और दूसरी विश्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष् पंच मुखी कारेक्रम क्या है इस पस्ट कीजिए कस्तुर्बा गान्धी बाली का विद्याले की घटक लिखिए प्रारंभीक बाल दंड रेख एवं सिच्छा कारेक्रम की संचिप्त विवेचना कीजिए याप क्यों